गुड मॉर्निंग बच्चों, मैं Poonam Nijhawan, Hindi teacher, Mount Litera Zee school, Jhansi. बच्चों, आज चैप्टर 15 का टॉपिक चित्र लेखन पढ़ेंगे कि किस तरह चित्र का वर्णन किया जाता है। मनुष्य को ईश्वर ने कल्पना शक्ति का वरदान दिया है। किसी भी वस्तु, दृश्य या चित्र को देखकर उसके मन में अनेक भाव जन्म लेने लगते हैं। हर व्यक्ति का अपना एक अलग दृष्टिकोण होता है। अपने अनुभव के कारण किसी घटना व वातावरण के प्रति उसकी अपनी प्रतिक्रिया होती है। अपने इस अनुभव व प्रतिक्रिया को सशक्त व प्रभावशाली भाषा के माध्यम से व्यक्त कर पाना ही चित्र वर्णन का उद्देश्य है। किसी चित्र को देखकर उससे संबंधित मन में उठने वाले भावों को अपनी कल्पना शक्ति के माध्यम से अभिव्यक्त करना ही चित्र वर्णन कहलाता है। वर्णन के लिए दिया गया चित्र किसी घटना को दर्शाने वाला, कोई एक पूर्ण स्थिति को व्यक्त करने वाला, किसी व्यक्ति विशेष का या प्रकृति से संबंधित हो सकता है। किसी भी चित्र का वर्णन करते समय निम्नलिखित बातों पर ध्यान दिया जाना चाहिए। पहले चित्र को ध्यान से देख लेना चाहिए। दूसरा, चित्र में नज़र आ रही मुख्य बातों को बिंदुओं में लिख लेना चाहिए। नंबर तीन, चित्र में दिखाई दे रही वस्तुओं का वर्णन करते समय उसमें अपनी कल्पना के रंगों को भरना चाहिए। नंबर चार, चित्र में दिखाई दे रहे व्यक्तियों के मुख के भाव हाव भाव के आधार पर चारित्रिक विशेषताएं, सुख दुख व आशा निराशा का वर्णन करना चाहिए। नंबर पाँच, यदि किसी महापुरुष अथवा चर्चित व्यक्ति का चित्र है तो उस व्यक्ति के प्रति निजी विचारों, भावों को प्रस्तुत किया जा सकता है। प्राकृतिक दृश्यों में कल्पना की उड़ान भरने का पूरा लाभ उठाया जा सकता है। नंबर सात, भावों को अभिव्यक्त करते समय अच्छे शब्दों व भाषा का प्रयोग सराहनीय होता है। नंबर आठ, वाक्य रचना पर पूरा ध्यान देना चाहिए।
वाक्य रचना करते समय उक्तियों, मुहावरों व लोकोक्तियों का प्रयोग भी भाषा को सुंदर बनाता है। नंबर दस, उचित विराम चिन्हों का प्रयोग भी आवश्यक होता है। नंबर ग्यारह, चित्र वर्णन करना भी एक कला है, जिसे अभ्यास के माध्यम से बेहतर बनाया जा सकता है। एक बात का विशेष ध्यान रखा जाना चाहिए कि चित्र वर्णन करते समय अतिशयोक्ति का सहारा न लिया जाए, अन्यथा अस्वाभाविक चित्रण अर्थ का अनर्थ भी कर सकता है। यदि आपको संक्षिप्त संक्षिप्त रूप से कहें तो आपको चित्र वर्णन करते समय केवल पांच बातों को ध्यान में रखना है। नंबर वन, सर्वप्रथम चित्र को ध्यान से देखना है। नंबर दो, संपूर्ण चित्र किसका है यह बताना है। नंबर तीन, चित्र में कौन सी क्रियाएं हो रही हैं उन्हें क्रम से लिखना है। नंबर चार, फिर चित्र के माध्यम से कही जा रही बातों को अपने शब्दों में समझाने का प्रयास करें। और नंबर पाँच, अंत में अपने विचार लगे रखें। सबसे महत्वपूर्ण बात कि चित्र वर्णन करते समय हमेशा उसको वर्तमान काल में ही लिखें, यानी प्रेजेंट टेंस में ही वर्णन होना चाहिए। चलिए एक उदाहरण देख लेते हैं। दिए गए चित्र का वर्णन कीजिए। यह चित्र रेलवे प्लेटफॉर्म का है। यहाँ एक रेलगाड़ी खड़ी है। दो कुली सर पर सामान रखकर हाथ में अटैची पकड़े चल रहे हैं। जिस व्यक्ति का सामान है वह उसके साथ चल रहा है। एक बच्चा पानी की बोतल भर रहा है। टीटी गाड़ी को लाल झंडी दिखा रहा है। यहाँ एक किताब की दुकान है जहाँ एक औरत किताब खरीद रही है। जहाँ एक औरत किताब खरीद रही है। कुछ लोग बेंच पर बैठे हैं। पूरा स्टेशन यात्रियों से भरा हुआ है। बच्चों, इस उदाहरण से आपको समझ में आ गया होगा कि चित्र वर्णन किस प्रकार से किया जाता है, यानी जो चीज़ें हमें दिख रही हैं उसका वर्णन हमें है प्रेजेंट टेंस में ही करना है। Thank you.